हे गाइस, तो स्वागत है आपका Captain B2 के चैनल में, जहां आज हम बात करने वाले हैं what if Iron Man was in Spiderman no way home. मतलब कि क्या होता अगर नो वे होम में जिस तरह दूसरे दुनिया से विलन्स एंड हीरोज आ रहे थे तो उसी तरह किसी दूसरे दुनिया से टोनी भी यहां आ जाता। हम सभी जानते हैं कि एमसीयू में टोनी के प्रेजेंस ने पीटर पार्कर और स्पाइडरमैन की ग्रोथ में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा किया है, तो ऐसे में नो वे होम में अगर टोनी होता तो शायद तक कुछ लोगों को अच्छा लगता। और अगर आप उस कुछ लोगों में आते हैं तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिएगा ताकि मुझे पता चले कि कितने लोग इस टॉपिक के ऊपर इंटरेस्टेड थे। मैं तो ऑलमोस्ट थर्टी के लाइक्स की उम्मीद रखता ही हूं, क्योंकि इतने Ironman फैंस तो हमारे व्यूअरशिप में है ही। खैर, ज्यादा ऑफ टॉपिक ना जाते हुए डायरेक्ट मुद्दे पे आते हैं। तो स्पाइडरमैन नो वे होम की कहानी शुरुआत में बिल्कुल वैसे ही चलती जैसा एक्चुअल मूवी में हुआ था डॉक्टर स्ट्रेंज के स्पेल कास्ट करने तक, क्योंकि उसी स्पेल के बाद से दो स्पाइडरमैन, एक वेनम और पांच विलन आ गए थे मेन एमसीयू के अंदर। लेकिन हमारे इस वर्जन के अंदर एक Tony Stark का भी वर्जन आता है। मूवी में तो हमें टॉम के पर्सपेक्टिव से दिखाया गया था कि कहानी कैसे चल रही थी, लेकिन इस वीडियो के अंदर आपको टोनी के पर्सपेक्टिव से पता चलेगा। इसीलिए सबसे पहले हमें ये पता करना होगा कि वो वेरिएंट यहाँ पे कितना समय बिताता। तो देखा जाए तो स्पेल कास्ट दिन में हुआ था एंड उसी के रात तक में डॉक्टर स्ट्रेंज ने जादुई जेल में चार विलन्स को कैद कर लिया था, जिसमें से दो को डॉक्टर स्ट्रेंज ने पकड़ा था तो वहीं दो को स्पाइडी ने पकड़ा था। उसके नेक्स्ट डे स्पाइडी नॉर्मन से मिलता है, जिसको वो डॉक्टर स्ट्रेंज के पास लेकर जाता है एंड उसके बाद वहां डॉक्टर स्ट्रेंज के साथ बहस होने के बाद से फिर वो डॉक्टर स्ट्रेंज को उनके ही जाल में फंसा कर वो विलन्स की मदद करने के लिए हैप्पी के घर में ले जाता है, जहां रात तक में क्योर बनाकर वो डॉक्टर ऑक्टोपस पे अप्लाई भी कर देता है। बट आगे सब प्लान के हिसाब से नहीं जाता है और आंट में वहां मारी जाती है। उसी रात भर में वो आंट मे के लिए रोता है और बाकी के स्पाइडरमैन से मिलता है, जिसके बाद से वो बाकी विलन्स को ठीक करके उनके दुनिया में वापस भेज देता है। जिससे हमें ये पता चलता है कि अगर टोनी एमसीयू में आता तो वो दो दिन और दो रात बिताता, जिसके बाद नेक्स्ट मॉर्निंग वो वेनम के साथ अपने वर्ल्ड में चला जाता। सो मेरे इस वर्जन में Tony Stark का जो वेरिएंट एमसीयू में आता उसके दुनिया में टोनी के जगह डॉक्टर स्ट्रेंज ने अपनी जान देकर स्नैप किया था, जिसके बाद से टोनी सॉर्सरर सुप्रीम बनता है उस दुनिया का और डॉक्टर स्ट्रेंज की जिम्मेदारी लेता है। आप लोगों ने इस थ्योरी को मेरे ही चैनल में बहुत समय पहले सुना होगा, क्योंकि मुझे एक थ्योरी बनाना था कि कैसे Tony Doctor Strange Multiverse of Madness के एंड में दिख सकता है। लेकिन अगर अब वो थ्योरी एमसीयू में सच नहीं भी होती है तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि वो मेरे इस What if में यूज हो रहा है। सो जिस तरह वेनम बेड में लेट के मस्त चिल कर रहा था, उसी तरह टोनी भी मस्त Ironman supreme सूट में उड़कर अपने घर जा रहा होता है पेपर और मॉर्गन से मिलने के लिए, क्योंकि बहुत लंबे समय से वो उनसे नहीं मिला था।
अब क्योंकि टोनी आसमान की ऊंचाइयों में उड़ रहा था तो स्पेल का इफेक्ट होते ही टोनी का फ्लाइट थोड़ा सा इंटरप्ट होता है, बट फिर वो किसी तरह मैनेज करके खुद को संभालता है एंड फ्राइडे से पूछता है कि क्या हुआ, जिस पर फ्राइडे बताती है कि एक मैजिकल वेव से हम टकराए थे बट उसका सोर्स एंड उसका कोई भी ट्रेस मुझे अब नहीं मिल रहा। मैं यहाँ पर एक बात क्लियर कर दूं कि टोनी ने अपने सूट और एआई को मैजिक से अपग्रेड कर दिया है, जिसके वजह से अब वो मैजिक को भी रीड कर सकता है। खैर टोनी अपने घर जाता है जहां पेपर उसको देखकर शॉक्ड होती है एंड वो उसके तरफ हाथ कर देती है, जिसके बाद से रेस्क्यू आर्मर उसके आसपास फॉर्म होने लगता है और टोनी को लगता है कि पेपर नाराज है क्यों क्योंकि वो इतने समय से मिलने नहीं आया। वहीं पेपर को लगता है कि कोई बहरूपिया टोनी का रूप लेकर उसको परेशान करने आया है। पेपर कुछ पावर ब्लास्ट छोड़ती है बट टोनी का सूट उसको एब्जॉर्ब कर लेता है। पेपर पूछती है कि तुम कौन हो और तुम टोनी बनने की एक्टिंग क्यों कर रहे हो, जिस पर टोनी कहता कि मैं टोनी हूँ, जिस पर पेपर बोलती है मैंने टोनी को अपने आंखों के सामने मरते हुए देखा था। टोनी बताता है कि ये कब हुआ, जिस पर पेपर बोलती है स्नैप के टाइम। टोनी बताता है कि स्नैप के टाइम तो डॉक्टर स्ट्रेंज मरा था, इनफैक्ट उस गिल्ड से बाहर आने के लिए एंड अर्थ को मैजिकल थ्रेट से बचाने के लिए ही तो मैं सॉर्सरर सुप्रीम बना, जिसके बारे में मैंने तुम्हें बताया भी था। पेपर कहती है कि तुम झूठ बोल रहे हो। फिर टोनी कुछ ऐसा बताता है जो कि सिर्फ पेपर को पता होता है, बट फिर पेपर उसके सामने उस हेलमेट को रखती है जिसमें टोनी का लास्ट मैसेज था। टोनी कहता है कि इसको मैंने रिकॉर्ड तो जरूर किया था बट इसकी जरूरत नहीं पड़ी थी और ये तुम्हें कहां मिला। इसके बाद टोनी अपने Ironman supreme सूट में फ्राइडे को एनालाइज करने के लिए बोलता, जिसके बाद से फ्राइडे बताती कि शायद तक हम दूसरे यूनिवर्स में आ गए हैं उस मैजिकल वेव की वजह से, एंड इस यूनिवर्स में डॉक्टर स्ट्रेंज नहीं बल्कि आपका वेरिएंट मरा था स्नैप करते हुए, कि तभी पीछे से वहां पे मॉर्गन आती और अपने डैड को गले लगा देती और फिर रोने लगती। टोनी पेपर को इशारा करता कि वो हैंडल कर लेगा एंड वो मॉर्गन को बोलता है कि मैं हेवन से तुम्हारे लिए छुट्टी लेकर आया हूं ताकि देख सकूं कि तुम अपने मॉम को ज्यादा परेशान तो नहीं कर रही। इसके बाद टोनी मॉर्गन के साथ पूरा दिन बिताता एंड रात में उसको सुलाकर पेपर से आकर बात करता कि जिस किसी चीज की वजह से भी वो यहाँ आया है उसके बारे में वो जल्द से जल्द पता लगाकर यहाँ से निकल लेगा। तब तक उसे यहीं रहना चाहिए क्योंकि मरे हुए इंसान को अगर लोग जिंदा देखेंगे तो शायद तक कंफ्यूज हो जाएंगे। कि तभी टीवी पर स्पाइडरमैन एंड डॉक्टर ऑक्टोपस की लड़ाई की न्यूज चल रही होती है, जहां टोनी पूछता है कि पीटर ने अपनी आइडेंटिटी दुनिया वालों को कब बता दिया, जिस पर पेपर बोलती है कि उसने बताया नहीं बल्कि मिस्टीरियो नाम के एक बंदे ने उसका नाम सामने ला दिया और खुद के मर्डर में उसको इन्वॉल्व कर दिया। केस बहुत ही पक्का था बट मैंने किसी तरह उसको बेल दिलवा दिया क्योंकि वो तुम्हारे बहुत करीब था और तुम तो उसे एक बेटे के जैसे मानते थे। जिस पर टोनी कहता कि अगर मुझे पता होता कि फ्यूचर में ऐसा कुछ होने वाला है तो मैं कभी पीटर को दुनिया के सामने नहीं लाता।
वो ऑलरेडी मेरे वजह से बहुत सह चुका है। जिस पर पेपर पूछती कि तुम कहना क्या चाहते हो, तो उस पर टोनी कहता कि मुझे इस यूनिवर्स का तो नहीं पता, बट मेरे यूनिवर्स में पीटर के डैड स्टार्क इंडस्ट्रीज में काम करते थे, जिन्होंने जेनेटिक्स की दुनिया में महारत हासिल की हुई थी एंड उन्हीं के एक एक्सपेरिमेंट से बना रेडियो एक्टिव स्पाइडर के काटने के वजह से ही पीटर को पावर मिलते हैं। उसके डैड के रिसर्च के बारे में एम वालों को पता चल जाता है, तो वो लोग पीटर के डैड को उनके साइड होने के लिए बोलते हैं, पर पीटर के डैड मना कर देते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप पीटर के डैड के साथ साथ उसके मॉम को एम वाले मरवा देते हैं। ये बात मुझे तब पता चली थी जब मैं एक्सट्रीमिस्ट सोल्जर के बारे में पता करने के लिए एम के सर्वर्स को हैक किया था। मुझे पीटर में मेरा बचपन दिखता है, जहां हम दोनों से हमारे पेरेंट्स को छीन लिया गया था उनके काम के वजह से। प्लस वो जीनियस है बिल्कुल मेरे ही जैसे, क्योंकि उसने इतनी छोटी उम्र में वेब फ्लूइड बनाया, वो भी स्कूल लैब में, जो कि मुझे उस वक्त की याद दिलाता है जब मैं गुफा के अंदर आर्क रिएक्टर बनाया था। पावर मिलते ही लोग करप्ट हो जाते हैं, बट पीटर पार्कर स्पाइडरमैन बना ताकि वो लोगों की मदद कर सके, इसीलिए वो मेरे दिल के बहुत ही करीब है। कल सुबह होते ही देखा जाएगा कि इस पीटर पार्कर के लिए मैं क्या कर सकता हूँ। तब तक फ्राइडे तुम पता लगाओ कि हम यहाँ कैसे पहुंचे। वहीं दूसरी ओर वेनम प्लेन पकड़ के न्यूयॉर्क आता है और स्पाइडरमैन की तलाश में लग जाता है, बट क्योंकि उस वक्त पीटर डॉक्टर स्ट्रेंज को मिरर डायमेंशन में फंसा कर बाकी लोगों को हैप्पी के घर ले जाता है, जहां पर वो उनकी ट्रीटमेंट कर रहा होता है, इसीलिए वेनम उसको ढूंढ नहीं पाता है। लेकिन जैसे ही रात होता है और वहां पर ग्रीन गॉब्लिन अपना असली रूप दिखाता है और वहां पे हलचल मच जाती है, जिसको जे जोना जेमसन रिपोर्ट करता है, तो उस रिपोर्टिंग को देखकर वेनम वहां पहुंचता है। लेकिन जब तक वेनम हैप्पी के अपार्टमेंट में पहुंचता है तब तक सब लोग वहां से भाग चुके थे। इसके बाद वेनम फिर से स्पाइडरमैन की तलाश में निकलता है, बट उसे वो नहीं मिलता है, क्योंकि उस वक्त वो बाकी स्पाइडरमैन के साथ मिलकर क्योर के ऊपर काम कर रहा था। उसके बाद पीटर जब पूरे दुनिया में ये मैसेज ब्रॉडकास्ट करता है तो वेनम को लोकेशन के बारे में पता चल जाता है। वहीं पेपर जब ये देखती है तो वो ये खबर टोनी को दिखाती है, जिस पर टोनी उस वीडियो को देखते ही समझ जाता है कि शायद तक यहाँ आने का जो उसका कनेक्शन है वो पीटर के साथ हो सकता है, क्योंकि उसके पास जो बॉक्स है उसके बारे में उसने थोड़ा मोड़ा पढ़ा था। टोनी वहां से निकलने से पहले मॉर्गन से कहता है कि मेरा समय पूरा हुआ एंड अब मुझे जाना होगा, जिस पर मॉर्गन पूछती है कि आप वापस नहीं आओगे, जिस पर टोनी बताता है कि मैं कोशिश करूंगा कि अगले बार ज्यादा समय के लिए आऊं, और फिर वो आई लव you 3000 बोलकर वहां से निकल जाता है। स्टैचू ऑफ लिबर्टी में जब तक वेनम और Ironman supreme पहुंचते हैं तब तक एंड फाइट सीक्वेंस का फर्स्ट हाफ ही होता है, जहां तीनों स्पाइडरमैन ठीक से कोऑर्डिनेट नहीं कर पा रहे होते हैं। वो तीनों आपस में कोऑर्डिनेशन का डिस्कशन करके मूवी के जैसे ही असेंबल होते हैं कि तभी वहां वेनम भी आ जाता है, जिसको देखकर टोबी कहता है कि ये तो मेरे यूनिवर्स में दिखे उस ब्लैक गू के जैसा लग रहा है, बट ये दिखने में बहुत ही अलग है। बट जैसे ही वो तीनों स्पाइडरमैन पर हमला करने जाता है कि तभी वहां Ironman supreme आता है और वो इस लड़ाई में वेनम को रोके रखता है। टोनी कहता है कि पीटर मुझे तुमसे कई सारे सवाल जवाब करने हैं उस बॉक्स से रिलेटेड, बट पहले इन लोगों से डील कर लेते हैं। उसके बाद जब तीनों स्पाइडरमैन मिलकर सबको ठीक कर रहे होते हैं मेन मूवी के जैसे ही, तो वहां Ironman वेनम को रोके हुए था। फिर जब टोनी को पता चलता है कि वेनम की वीकनेस साउंड है तो उसके मदद से वो एडी को सामने लाता है और फिर पूछता है कि तुम क्यों पीटर के पीछे पड़े हो, जिस पर एडी कहता है कि स्पाइडरमैन एक मुसीबत है, जैसा कि जे जोना जेमसन ने कहा था। जिस पर टोनी कहता है कि मीडिया में दिखाई हर चीज पर विश्वास मत किया करो, अगर पीटर विलन या बुरा इंसान होता तो वो क्यों उन विलन्स को क्योर करने में लगा होता, जरा सोचो। इसके बाद एडी भी देखता कि एक एक करके जितने भी अजीबोगरीब दिखने वाले कैरेक्टर्स थे वो सब इंसान बनने लगते हैं, तो वो टोनी की बात से अग्री करने लगता है कि तभी वहां ग्रीन गॉब्लिन आकर उस बॉक्स को उड़ा देता है। डॉक्टर स्ट्रेंज को देखकर टोनी कहता कि कैसे सॉर्सरर सुप्रीम हो तुम जो इतने लेट से आए इतने गंभीर सिचुएशन में भी, जिस पर डॉक्टर स्ट्रेंज कहता कि बातें बाद में स्टार्क पहले काम। जिसके बाद से टोनी यहाँ डॉक्टर स्ट्रेंज की मदद करता रियलिटी में आ रहे दरार को फैलने से रोकने से, लेकिन इससे ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। इसी दौरान वो दोनों एक दूसरे से बात कर रहे होते जहां वो एक दूसरे को इस गिल्ट से आजाद करते हैं कि उनके वजह से उनके रेस्पेक्टिव यूनिवर्स में उन लोगों की मौत हुई थी। काइंड ऑफ जैसे एंड्रयू के स्पाइडरमैन ने यहाँ पे एमजे को बचा के खुद के कैरेक्टर को रिडीम किया था। खैर आगे पीटर डॉक्टर स्ट्रेंज के पास जाता और कहता कि सबको भुलाने वाला स्पेल पढ़ दो, तो टोनी उसको कहता कि पीटर मुझे तुम पर नाज है एंड मुझे हमेशा से लगता था कि तुम बच्चे होकर खुद को स्पाइडरमैन क्यों बुलाते हो, जो कि आज समझ आ गया। उम्र से कोई मैन नहीं बनता, बल्कि अपने जिम्मेदारियों और कर्तव्य करने के चक्कर में जो सैक्रिफाइस करने पड़ते हैं, जिसके लिए बहुत ही ज्यादा जिगरा लगता है, उससे मैन बनता है। इसके बाद स्पाइडी टोनी को हग करता और उसके हेल्प के लिए उसको thanks बोलता और फिर बाकियों को टाटा बाय बाय करने के लिए चला जाता, जैसे वो मूवी में गया था। टोनी भी जाने से पहले डॉक्टर स्ट्रेंज को बताता कि टेक्नोमैंसी मतलब कि टेक्नोलॉजी वाली मैजिक सीख लो, बहुत काम की है, और फिर अपने दुनिया में चला जाता। सो गाइज आज के लिए बस इतना ही। कैसा लगा हमारा आज का ये वीडियो आप हमें कमेंट सेक्शन के जरिए बता सकते हैं। इसके अलावा आप आगे किस What if के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं वो भी आप हमें कमेंट सेक्शन के जरिए सजेस्ट कर सकते हैं। चैनल पे नए हैं और ऐसे ही वीडियोस देखते रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और पुराने हैं तो प्लीज चेक कि आपने बेल आइकन दबाया है या नहीं। अगर आपने दबा दिया है तो वेल एंड गुड, और अगर आपने नहीं दबाया है तो उसे दबा दे ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको जाए। इसके अलावा हमारे चैनल का एक छोटा सा मोटो है जो कि ये लोगों की मदद करे, अपना ख्याल रखे एंड कीप मूविंग फॉरवर्ड का रट लगाकर आगे बढ़ते रहें। Thank you for watching this video. Stay tuned.